जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 18 फरवरी 2021। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डे टू डे के Current Affairs जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपका एग्ज़ाम बैंकिंग का हो, रेलवे का हो, H P S S C, H P police के लिए हमारे डेली के Current Affairs आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स को। आप बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। हमारा हिमाचल पुलिस और SSC MTS का भी एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है जिसको आप Vijaypath Defence Education में ज्वाइन कर सकते हैं। सो आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के अनुसार वित्त वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? तो इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के अनुमान के मुताबिक वर्ष 2022 में भारत की जीडीपी जो है ये बढ़कर 10.4% तक पहुंच सकती है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि 2021 में भारत की जीडीपी कितनी है। नेक्स्ट वन है, किस राज्य सरकार ने गरीबों को मुफ्त 5 रुपये में भोजन उपलब्ध करवाने के लिए एक नई योजना जिसका नाम रखा गया है माँ योजना शुरू की है? तो ऐसी कौन सी स्टेट है जिसके द्वारा नई योजना का नाम रखा गया है माँ योजना और उसका लक्ष्य है कि गरीबों के लिए 5 रुपये का भोजन उपलब्ध करवाना। तो ये योजना शुरू की गई है पश्चिम बंगाल के द्वारा। हाल ही में वहाँ पर इलेक्शन होने हैं। आपको बताना है कि वर्तमान के वहाँ के जो सीएम हैं उनका नाम क्या है। नेक्स्ट वन है, the terrible horrible very bad good news नामक पुस्तक किसने लिखी है? ये पुस्तक लिखी गई है मेघना पंत के द्वारा। नेक्स्ट वन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अभ्युदय योजना का उद्घाटन किया है? तो हाल ही में एक नई योजना की शुरुआत की गई है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा जिसका नाम रखा गया है अभ्युदय योजना। नेक्स्ट वन है, किस देश ने कार्गो स्पेसक्राफ्ट प्रोग्रेस 77 को लॉन्च किया है? तो हाल ही में रूस के द्वारा एक नया स्पेसक्राफ्ट लॉन्च किया गया है जिसका नाम है प्रोग्रेस 77। नेक्स्ट वन है, किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए आधार कार्ड को अनिवार्य किया है? तो ऐसा पहला राज्य बना है बिहार पूरे भारत का जिसने कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए आधार कार्ड को साथ में लेके आना कंपलसरी कर दिया है। आधार कार्ड की बात करें, इसका हेड ऑफिस है नई दिल्ली में। आपको कमेंट में बताना है कि आधार कार्ड की शुरुआत, जो कि हमारा एक आइडेंटिटी प्रूफ होता है, पहचान पत्र है, इसकी शुरुआत कब की गई थी। नेक्स्ट वन है, तीन दिवसीय प्रसिद्ध मांडू महोत्सव कहाँ शुरू किया गया है? तो ये ये महोत्सव स्टार्ट किया गया है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट वन है, एच सी एल टेक्नोलॉजी ने साइबर सुरक्षा के क्षय सहयोग के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो एच सी एल टेक्नोलॉजी ने साइबर सुरक्षा के लिए आई आई टी कानपुर के साथ एक नई डील की है, जो कि हमारी साइबर सिक्योरिटी के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट समझौता रहेगा। नेक्स्ट वन है, खादी के उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है? तो खादी के उत्पादन में हाल ही में 29% की वृद्धि की गई है, जो कि हमारे भारत के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहती है। नेक्स्ट वन है, राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 का आयोजन कहाँ होने जा रहा है? तो राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव 2021 आयोजित किया जाएगा पश्चिम बंगाल में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। इस ग्रुप में आपको डे टू डे के current affair, PDFs, study material, HP police GK notes और साथ में जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें। हमारा एमटीएस 2021 और एचपी पुलिस मिशन 2021 के एडवांस बैच स्टार्ट हो चुके हैं, जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलेंगे जल्द ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।